मुझे उम्मीद है कि आज कोई घोषणा, सीईसी ने पूरा अधिकार Congress अध्यक्ष को दे दिया है।
मामला।
Congress अध्यक्ष जी सोच रहे हैं, बातचीत हो रही है, विचार विमर्श हो रहा है और मुझे उम्मीद है कि आज शाम तक कोई ना कोई घोषणा निकल आएगा। बिल्कुल औपचारिक तौर से, ऐसे तो कई अफवाहें हैं, पर औपचारिक तौर से रायबरेली और अमेठी को लेकर कौन हमारे उम्मीदवार है, Congress प्रेसिडेंट की ओर से एक घोषणा जरूर आएगा।
सर, आप कह रहे हैं आधिकारिक घोषणा, लेकिन जो लोगों की, जो Congress के कार्यकर्ता है और सबकी जी
नहीं, हम चाहते हैं कि राहुल जी लड़े अमेठी से, हम चाहते हैं कि प्रियंका जी रायबरेली से लड़े, पर यह भी सही है कि दोनों देश भर में प्रचार कर रहे हैं। प्रियंका जी असम में थी, छत्तीसगढ़ में प्रचार किया है, कर्नाटक में प्रचार किया है, गुजरात में प्रचार किया है, राजस्थान में प्रचार किया है। राहुल जी भी देश भर में वो प्रचार कर रहे हैं, खड़गे जी भी देश भर में प्रचार कर रहे हैं, प्रियंका जी भी प्रचार। हमारे तीन मुख्य प्रचारक हैं, सुपरस्टार कैंपेनर, हमारी ओर से जो प्रचार कर रहे हैं, कैंपेन कर रहे हैं, कोई खड़गे जी हैं, राहुल जी हैं और प्रियंका जी हैं। तो ये भी सच है। पर Congress संगठन, Congress कार्यकर्ता सभी लोग चाहते हैं कि राहुल जी अमेठी से लड़ें और प्रियंका जी रायबरेली से लड़ें, बट ये उनका निर्णय है, उनका व्यक्तिगत निर्णय है। सीईसी ने तो कह दिया है कि हम चाहते हैं कि आप लड़ें, अभी उनको तय करना है।
सर, आखिरी लाइन में यही इसमें, क्योंकि अभी भी जब हम बात कर रहे हैं तो रायबरेली और अमेठी दोनों में कार्यकर्ता आप लोगों के जिला कार्यालयों में इकट्ठा है, तमाम जो है, तो आपको लगता है कि आप
नो, वास्तविक है, उनकी भावना वास्तविक है। वास्तविक है कि अमेठी में लोग चाहें राहुल जी आए, रायबरेली में प्रियंका जी, ये वास्तविक है। पर देखिए, ये निर्णय मैंने कह दिया ना पहले, सीईसी राहुल जी ने भी कहा था, सीईसी जो कहेगा उसी का मैं आदेश को पालन करूंगा। सीईसी ने कहा है कि हम चाहते हैं कि आप लड़े, सभी सदस्यों ने अपनी राय प्रकट की। अभी राहुल जी और प्रियंका जी को तय करना है और मेरे ख्याल में इनको अपने तरीके से तय करना चाहिए। वो लोग जानते हैं कि उनको सारे देश में प्रचार करना है, अलग अलग राज्यों में प्रचार करना है। अभी कितने 5 चरण बाकी हैं, 3 से लेकर 1 तारीख तक प्रचार करना है, सारे राज्यों में, सारे देश में प्रचार करना है, उत्तर पूर्वी राज्यों में, पूर्वी राज्यों में, दक्षिण भारत के राज्यों में, उत्तर भारत के राज्यों में, जम्मू और कश्मीर में, सभी जगहों में जाना है प्रियंका जी को और राहुल जी को, उसको भी ध्यान में रखना है। तो मैं समझता हूँ सबको मद्देनजर रखते हुए एक अंतिम निर्णय लिया जाएगा। आज रात तक कुछ ना कुछ इस पर जरूर घोषणा होगी।